हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, काफ़ी अच्छी लंबाई में नज़र आ रही हैं और साथ ही साथ सभी फिंगर्स पर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं नज़र आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना काफ़ी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं अगर सभी फिंगर्स पर मौजूद हो तो यह व्यक्ति को मिलनसार पर्सनैलिटी बनाती हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। एक बहुत अच्छी नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। यहाँ से आप देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस को, जो दर्शाती है काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी तर्जनी उंगली यानी गुरु फिंगर काफ़ी अच्छी लंबाई में है, बिल्कुल स्ट्रेट है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी नॉलेजेबल होगा। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। जैसे जैसे ऐसे व्यक्ति की एज बढ़ती है वैसे वैसे ऐसे व्यक्ति का झुकाव भी स्पिरिचुअलिटी की तरफ होने लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो शनि फिंगर है काफ़ी अच्छी लंबाई में है और बिल्कुल स्ट्रेट नज़र आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना व्यक्ति को काफ़ी मेहनती नेचर का बनाता है। ऐसे व्यक्ति मेहनती होने के साथ साथ डिसिप्लिन्ड होते हैं। एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं।
इनकी सूर्य फिंगर को देखा जाए तो यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट और लंबाई में बहुत अच्छी नजर आ रही है। इस फिंगर की जो लंबाई है वो इनकी तर्जनी के लगभग इक्वल पहुँचती हुई। इस तरह की सूर्य फिंगर का होना व्यक्ति की क्रिएटिव नेचर को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति की आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी काफ़ी अच्छी रहती हैं। जिन लोगों की सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में होती है, बिल्कुल स्ट्रेट होती है, ऐसे व्यक्ति एक अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाने में कामयाब रहते हैं। एक काफ़ी अच्छी पर्सनैलिटी और एक काफ़ी अच्छी रिकॉग्निशन ऐसे व्यक्ति को समाज में मिलती है। एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में बना पाने में भी कामयाब हो जाता है। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई भी होना व्यक्ति को थोड़ा सा रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति रिस्क ले बैठते हैं। कई बार ऐसे व्यक्ति अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीज़ों की तरफ भी व्यक्ति का रुझान आपको देखने को मिल सकता है। अगर हम इनकी सबसे छोटी फिंगर की बात करें तो यह फिंगर मरकरी फिंगर काफ़ी अच्छी लंबाई में होने के साथ साथ सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक आपको पहुंचती हुई नजर आएगी। इस तरह की लंबी मरकरी फिंगर का होना बहुत अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को और काफ़ी अच्छे बिजनेस एक्यूमेन को इंडिकेट करता है। यहाँ पर इनकी जो मरकरी फिंगर है थोड़ी सी लो सेट भी है। अगर हम सभी फिंगर्स के नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई नजर आएगी। इस तरह की रेखा में आप देख सकते हैं इनकी जो मरकरी फिंगर है काफ़ी नीचे से शुरू होती है, जबकि इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और इनकी गुरु फिंगर तीनों की तीनों काफ़ी हाई सेट हैं, काफ़ी ऊपर से शुरू हो रही हैं, जिस वजह से यह फिंगर्स काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट्स देती हैं। और लो सेट मरकरी फिंगर होने की वजह से थोड़ी शाई नेचर, थोड़ा हेजिटेशन वाला स्वभाव भी आपको ऐसे व्यक्ति का देखने को मिल सकता है। बात करते हैं इनके माउंट्स की, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका जो गुरु पर्वत है काफ़ी उभरा हुआ है। गुरु पर्वत के ऊपर एक आड़ी रेखा भी आपको नजर आएगी। यह जो एरिया है इसको हम गुरु का माउंट यानी गुरु पर्वत कहते हैं। यहाँ पर इस तरह की रेखा का होना व्यक्ति को धार्मिक प्रवृत्ति का बनाता है। इस तरह की रेखा को गुरु वलय कहा जाता है और ऐसा गुरु वलय हाथ पे हो तो ऐसा व्यक्ति 40 वर्ष की एज के बाद धीरे धीरे स्पिरिचुअलिटी की तरफ झुकने लगता है और ऐसा व्यक्ति सोशल वर्क जैसे काम करने में भी इंटरेस्ट लेने लगता है और थोड़ी वैराग्य की भावना आपको इस जो यह रिंग बन रहा है जिसको हम रिंग ऑफ सोलोमन कहते हैं, इसकी वजह से रह सकती है। काफ़ी अच्छी एक लंबी प्रोग्रेस लाइन इनके हाथ में मौजूद है। यहाँ से जीवन रेखा से निकलकर ऊपर की तरफ चलने वाली यह रेखा जो इनके गुरु पर्वत पर बिल्कुल ऊपर तक पहुँच रही है, इस रेखा को प्रोग्रेस की लाइन कहा जाता है। ऐसी लाइन हाथ में हो तो ऐसा व्यक्ति अपनी नॉलेज की वजह से, अपने ज्ञान की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम इनके शनि पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि का माउंट यहाँ पर दबा हुआ है। जिनका भी शनि पर्वत दबता है, ऐसे व्यक्ति को अपने करियर की शुरुआत के समय संघर्ष देखना पड़ता है। काफ़ी सारे उतार चढ़ाव भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में आते हैं जिनका शनि पर्वत दब रहा हो। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी शुरुआती दौर में काम करना पड़ सकता है। इनके हाथ में शनि रेखा मौजूद है जो एक अच्छा मनी ट्रायंगल भी बना रही है। आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा यहाँ तक, उसके बाद दोबारा से इस तरह से कंटिन्यू होकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई। इस तरह की रेखा को भाग्य की रेखा या शनि रेखा भी कहा जाता है। इस रेखा का हाथ में मौजूद होना ही काफ़ी लकी माना जाता है। जिनके हाथ पर भी भाग्य रेखा होती है, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी अच्छा धन कमा पाने में और जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएँ अर्जित कर पाने में कामयाब रहते हैं। मनी ट्रायंगल की बात करें तो इसी रेखा की वजह से मनी ट्रायंगल बनता है। सबसे पहले तो यही वाली रेखा जिसको हम भाग्य रेखा कहते हैं, दूसरी यह रेखा जिसको हम माइंड की लाइन या मस्तिष्क रेखा कहते हैं, और तीसरी रेखा यहाँ से इन दोनों को मिला दे तो इस रेखा को हम मरकरी लाइन कहते हैं। अगर ये तीनों रेखाएँ इस तरह से क्लियर और स्पष्ट हों तो यह कंप्लीट मनी ट्रायंगल होता है, लेकिन इनके हाथ में यह रेखा आपको कुछ इस तरह से ओवरलैपिंग के साथ चलती नजर आएगी, जिस वजह से मनी ट्रायंगल का कुछ हिस्सा आपको खुला नजर आएगा, जो जीवन में समय समय पर काफ़ी ज़्यादा खर्चे और नुकसान यानी फाइनेंशियल लॉसेस इस तरह के ओपन मनी ट्रायंगल की वजह से देखने को मिलते हैं। लेकिन इस ट्रायंगल का होना ही बहुत अच्छा होता है। जिनके हाथ पर भी यह ट्रायंगल होता है, ऐसा व्यक्ति जीवन में धीरे धीरे कर कर काफ़ी अच्छा धन अर्जित कर पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे यहाँ पर इनके शनि माउंट की भांति हल्का सा दबता हुआ सूर्य पर्वत, लेकिन यहाँ पर सूर्य रेखा मौजूद है। इनकी सूर्य रेखा इनकी हार्ट लाइन यानी इस रेखा के बिल्कुल ऊपर है और इस तरह की सूर्य रेखा हाथ में हो तो ऐसे व्यक्ति लेटर एज में पहुंचकर बहुत अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाते हैं। सूर्य माउंट का दबना जीवन में से यश को कम करता है। जिनका भी सूर्य पर्वत अंदर की तरफ दबे, ऐसे व्यक्ति को यश नहीं मिलता। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई अप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। मरकरी माउंट को देखा जाए तो मरकरी का एरिया यहाँ पर हल्का सा लो सेट जरूर है, लेकिन काफ़ी उभरा हुआ मरकरी माउंट, काफ़ी अच्छी लंबाई में मरकरी फिंगर और यहाँ पर मरकरी रेखाएं ऐसे व्यक्ति के काफ़ी अच्छे बिजनेस एक्यूमेन को इंडिकेट करती हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे कुछ बारीक छोटी-छोटी खड़ी लाइनें भी मौजूद हैं। इन रेखाओं को हीलिंग लाइंस कहा जाता है और जिनके हाथ पर भी ऐसी हीलिंग लाइंस होती हैं, ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाले होते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के ज़रिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट कुछ इस तरह से आगे बढ़ती हुई और अंत में चलकर एक और रेखा के माध्यम से यहाँ पर कुछ इस तरह का एक फोर्क बनता हुआ। इस तरह के फोर्क को विष्णु सिंबल कहा जाता है और जिनकी भी हार्ट लाइन के लास्ट में ऐसा कोई फोर्क बन जाए, ऐसे व्यक्ति बहुत लकी होते हैं। इस तरह का फोर्क होना व्यक्ति को जीवन में काफ़ी अच्छी ऊंचाई तक लेकर जा सकता है। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर ऐसा विष्णु सिंबल बन रहा हो, ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से, चीटिंग के माध्यम से, धोखाधड़ी से, फ्रॉड से, गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं और ऐसे व्यक्ति की तरक्की रुक सकती है। इसलिए जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि हमेशा सही रास्ते पर चलते हुए ही धन कमाएं। आप यहाँ पर देख पाएंगे कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस आपको इनकी हार्ट लाइन पर नीचे की तरफ निकलती हुई नजर आएंगी, जिसकी वजह से जीवन में कई बार इमोशनल सेटबैक्स का सामना करना पड़ता है। ऐसी रेखाएं होने से व्यक्ति को लेटर एज में पहुंचकर ब्लड प्रेशर, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल ऐसी समस्याएं, डायबिटीज़ जैसी प्रॉब्लम्स होने की संभावना भी अधिक रहती है। अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो माइंड लाइन है बहुत लंबी है और बिल्कुल हथेली के दूसरे छोर तक पहुंचती हुई, लगभग इस एरिया से शुरू होने वाली यह रेखा आप देख पाएंगे यहाँ तक पहुंचती हुई, यह हथेली का बिल्कुल दूसरा छोर है। इस तरह की लंबी माइंड लाइन का होना बहुत अच्छी मेंटल पावर को, बहुत अच्छी मेमोरी को, बहुत अच्छे लॉजिक को इंडिकेट करती है। इस रेखा का अच्छी लंबाई में होना पॉजिटिव है, लेकिन ऐसे व्यक्ति की मेमोरी अधिक रहती है। ऐसा व्यक्ति पुरानी से पुरानी बातों को याद रखता है और कई बार उन्हीं बातों को बार-बार ओवरथिंक करने की वजह से, याद करने की वजह से ऐसे व्यक्ति को थोड़ा तनाव और स्ट्रेस होने की संभावना अधिक होती है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप देख पाएंगे इस एरिया से शुरू होने वाली यह रेखा इनकी हथेली में बिल्कुल नीचे तक पहुंचती हुई, कलाई तक पहुंचती हुई लगभग 75 से लेकर 80 के आसपास की एज रहने की संभावनाएं इस तरह की लंबी लाइफलाइन दर्शाती है। जीवन रेखा के साथ साथ अंदर की तरफ इस रेखा का होना बहुत पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति अपनी प्रॉपर्टी के मामले में काफ़ी भाग्यशाली होते हैं। हाथ में मंगल रेखा होने की वजह से ऐसा व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब हो जाता है। ऐसे व्यक्ति को पुश्तैनी ज़मीन जायदाद मिलने की संभावनाएं भी प्रबल होती हैं। जीवन रेखा के अंत में बहुत अच्छा फिश का सिंबल बनता हुआ आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूँगा। हाथ में अगर केतु एरिया पर, यह जो हथेली में कलाई के बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर जो हिस्सा होता है इसको केतु का माउंट कहते हैं। और अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यहाँ पर इस तरह की रेखाओं के माध्यम से फिश नुमा आकृति बने तो यह ऐसे व्यक्ति को बहुत लकी बनाती है। ऐसे व्यक्ति जीवन में कई बार अचानक धन का लाभ पाते हैं। इस तरह का चिन्ह यहाँ पर बनना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी के जरिए, इंश्योरेंस के माध्यम से या इनहेरिटेंस, इनहेरिटेंस यानी पुश्तैनी ज़मीन जायदाद के माध्यम से काफ़ी अच्छी धन की प्राप्ति होने के योग रहते हैं। ऐसा व्यक्ति जीवन में कई लंबी दूरी की यात्राएं भी करता है जिनके इस हिस्से पर केतु पर्वत के ऊपर ऐसा मत्स्य का चिन्ह बनता हो। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो चंद्र पर्वत के ऊपर काफ़ी सारी आड़ी रेखाएं मौजूद हैं। यह जो एरिया इसको हम चंद्र का पर्वत कहते हैं। यहाँ पर इस तरह की रेखाओं का होना अच्छा चिन्ह नहीं होता। ऐसी रेखाएं होने से जीवन में ट्रैवल तो अधिक रहता है, लेकिन बेचैनी यानी एंग्जाइटी की समस्या होने की संभावनाएं भी काफ़ी अधिक होती हैं। अगर हम इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे वीनस का माउंट इनके हाथ में काफ़ी उभरा हुआ नजर आ रहा है। और शुक्र पर्वत अगर किसी व्यक्ति के हाथ में उभरा हुआ हो तो यह बहुत पॉजिटिव संकेत होता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं पाता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर इस तरह की बारीक आड़ी रेखाओं का होना अच्छा चिन्ह नहीं होता।
ऐसी रेखाएं होने से पारिवारिक चिंताओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति की फैमिली लाइफ में भी इस तरह की रेखाओं की वजह से डिस्टर्बेंस हो सकती है। मैरिड लाइफ में और पारिवारिक जीवन में समस्याओं का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।